Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं विजन आईएएस के CURRENT AFFAIRS जो कि हमारे मई मंथ की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पे सिक्योरिटी देखने वाले हैं। तो सिक्योरिटी के बाद भी टॉपिक कंप्लीट हो गया, environment, science and tech, social issues, these are completed. Okay, so आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट में आकर आप लोग देख सकते हो। इसके साथ जून मंथ की मंथ की भी स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें कि POLITY एंड I R already आपका कंप्लीट हो गया है। तो आज देखते हैं कि सिक्योरिटी में हम लोग कौन कौन सी टॉपिक को डील करेंगे। सबसे पहले देखेंगे बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर, और बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए सेकतकर कमेटी की कुछ रिकमेंडेशन है जिसको हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। Second is Indian Army propose tour of duty. तो ये है क्या, क्योंकि इंडियन आर्मी के द्वारा प्रपोज किया गया, तो इसके बारे में ईच एंड एवरी पॉइंट को यहाँ पे कवर करेंगे। Third is integrated battle group, तो आईबीजी इसे कहते हैं। Each and every point with static portion हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो तीन टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले सोशल इशूज़ और साइंस एंड टेक से कुछ क्वेश्चन है आप लोग के लिए, आ, उसके आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देनी है। I hope कि आप लोग वो लेसन देख चुके हो, अगर नहीं देखे हो तो रिक्वेस्ट you कि आप लोग पहले लेसन देख लेना, फिर आकर यहाँ पे आंसर ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, फिर हम लोग लेक्चर पे आएंगे। So these are the basic questions. Okay, तो चलिए एकदम छोटी छोटी क्वेश्चन है, टफ एकदम से नहीं है। पहली है कि मनोदर्पण किसे कहते हैं, क्या है ये मनोदर्पण, इसके बारे में बतानी है। सेकंड है कि please describe blockchain technology which is very important and very essential topic, ठीक है। तो ये सारी चीज़ पता होना चाहिए। थर्ड है कि प्रधानमंत्री ई विद्या है क्या, and fourth is global nutrition report 2020 किसके द्वारा ये रिलीज़ किया जाता है, इसका एम क्या है। तो ये सारी चीज़ें कुछ जो भी आपको याद आ रहा है ना, try to answer in your own language. बस इस तरीके का आप लोग इसी सिंपल लैंग्वेज में जो है आप लोग आंसर देने का कोशिश कीजिए, जो भी आपको याद आ रहा है। कुछ ऐसा नहीं है कि आप गलत दे दोगे तो आपकी इंसल्ट हो जाएगी। Who knows your hair, कोई नहीं जान रहा आपको, मैं जान रही हूँ आप लोग को। तो आप लोग रेगुलर आंसर दे रहे हो तो मैं बस जानती हूँ, बट आप लोग आंसर देने का कोशिश करो। इससे क्या होगा कि आपकी जो आंसर गिविंग कैपेसिटी है वो कहीं ना कहीं इंप्रूव होगी। चलिए अब हम लोग टॉपिक पे आते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट टॉपिक से। पहले समझने की कोशिश कीजिए कि बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पढ़ रहे हैं और इससे रिलेटेड सेकतकर कमेटी की रिकमेंडेशन है। तो न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली गवर्नमेंट के द्वारा ये एक्सेप्ट किया गया है और थ्री इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे रिकमेंडेशन है सेकतकर कमेटी की उसको इम्प्लीमेंट भी की गई है। और किससे रिलेटेड है, तो बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर। क्या क्या रिकमेंडेशन है देख लेते हैं। थ्री रिकमेंडेशन है जो कि यहाँ पे कैसे रोड कंस्ट्रक्शंस को जो है स्पीड अप करना है। जैसे आप लोग देखते हो कि कहीं भी रोड कंस्ट्रक्शन हो रही है, रोड बनाया जा रहा है, तो वो काफ़ी समटाइम्स डिले भी हो जाती है, लेकिन रिकमेंडेशन दिया गया है सेकतकर कमेटी के द्वारा कि कैसे रोड कंस्ट्रक्शंस की प्रोसेस को और ज़्यादा जो है स्पीड कर सकते हैं, जिससे क्या होगा सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है उस बॉर्डर एरिया में ज़्यादा तेज़ी से हो पाएगी। तो ये क्या क्या है, पहला है कि आउटसोर्सिंग, यानी कि जो यहाँ पे रोड कंस्ट्रक्शन वर्क है, यानी कि जो ऑप्टिमल बीआरओ का। बीआरओ स्पेशली ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रोड्स, नेशनल हाईवे, इन सब के कंस्ट्रक्शंस के लिए काम किया जाता है इसमें। तो इसीलिए इनकी जो बियॉन्ड ऑप्टिमल कैपेसिटी है उसी के साथ जाकर यहाँ पे एक रोड कंस्ट्रक्शन वर्क को आउटसोर्सिंग करनी है। इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट मोड है जो कि इसको मैंडेटरी बनाना होगा, जिसके थ्रू सारे काम जो है, सारे वर्क जो है एग्जीक्यूट हो पाए, और जिसमें कि आपका हंड्रेड करोड़ से भी ज़्यादा कॉस्टिंग है, तो वो सारे जो काम है ना उसको यहाँ पे मैंडेटरी रखना है इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट में। इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट की बात करें इस मोड में तो प्लाई, जो प्राइवेट प्लेयर है ना, ये आप देखोगे कि रोड को बनाने के लिए ये पे करते हैं, लेकिन इनका कोई काम नहीं होता है रोड के ओनरशिप में, टॉल कलेक्शन में और मेंटेनेंस में। तो याद रखिएगा, क्योंकि इस तरीके का आपका मोड जब ऑप्ट किया जाता है इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट, तो इसमें क्या है ना कि प्राइवेट प्लेयर्स और पब्लिक प्लेयर्स दोनों होते हैं, बट प्राइवेट प्राइवेट प्लेयर्स का काम इतना है कि वो इन्वेस्टमेंट करते हैं in the making road, road बनाने में वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, बट आफ्टर that क्या होता है कि उसका ओनर, उस रोड के ओनरशिप होते हैं, टॉल कलेक्शन होता है, मेंटेनेंस की जाती है, तो उसके लिए जो है ना कहीं से भी रिस्पॉन्सिबल नहीं होते या फिर कहीं से भी जो है इनका कोई भी हकदार नहीं होता है। ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट के अंदर आती है। सेकेंड है कि यहाँ पे मॉडर्न कंस्ट्रक्शन प्लांट जो है उसको इंट्रोडक्शन करना है, इंट्रोड्यूस करना है, इक्विपमेंट और मशीनरी जो कि यहाँ पे इन्हेंस करनी है प्रोक्योरमेंट पावर को, और कहाँ से, तो 7.5 करोड़ से 100 करोड़ तक, और वो भी बीआरओ को। तो ये डोमेस्टिक और फॉरेन प्रोक्योरमेंट दोनों तरीके से करनी है, यानी हमारे यहाँ के भी यहाँ पे आपके जो वर्कर्स है वो भी काम करेंगे और फॉरेन से भी इस तरीके का जो है आपका प्रोक्योरमेंट पावर होगा कि हम लोग हंड्रेड करोड़ तक यहाँ पे जो है लेकर आ सकें। बीआरओ की बात करें तो उनके द्वारा रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया गया है एडवांस इक्विपमेंट। तो एडवांस इक्विपमेंट कहने का मतलब है कि हॉट मिक्स प्लांट है, remote operated hydraulic rock drills है, यानी कि इस तरीके का आपका जो है ना इक्विपमेंट है जिससे कि आप देखोगे कि रोड बनाने के लिए जो मटीरियल्स को आपका मिक्स किया जाता है फिर रोड में बिछाया जाता है, तो वो सारी चीज़ों को मिक्स करने के लिए एक आपका इक्विपमेंट आया। फिर जितने भी आपके रॉक ड्रिल्स है यानी कि पत्थरों को तोड़ना, फिर और भी जो आपका फर्दर काम किया जाता है, तो उन सारी चीज़ों के लिए यहाँ पे मशीन, कुछ न्यू टेक्नोलॉजी है जैसे कि जियो टेक्सटाइल्स आपका है, तो इस तरीके का टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके और एडवांस इक्विपमेंट का इस्तेमाल करना है। फील्ड ऑफिसर्स को यहाँ पे जो है अच्छा खासा फिनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी दिया जाएगा, जिससे कि जो फिनेंशियल यानी कि पैसे की जो प्रॉब्लम होती है रोड कंस्ट्रक्शन में वो कहीं से भी हर्डल्स ना बन सके। थर्ड रिकमेंडेशन है कि land acquisition and all statutory clearance होना चाहिए, जैसे कि फॉरेस्ट और इन्वायरमेंटल क्लियरेंस होती है। जब भी कोई कंस्ट्रक्शन करना होता है तो पहले क्लियरेंस लेना होता है कि इस तरीके के कंस्ट्रक्शन से कहीं ऐसा तो नहीं कि फॉरेस्ट की कटाई होगी, डिफॉरेस्टेशन करना है, या फिर इन्वायरमेंट में किसी भी तरीके का बैड आपका इफेक्ट पड़ने वाला है, या फिर कुछ आपका जो है इमिशन होने वाला है। तो अगर इस कंस्ट्रक्शन में इस तरीके की चीज़ें नहीं होती है तभी आपको फॉरेस्ट और इन्वायरमेंटल क्लियरेंस दी जाती है। तो ये एक अप्रूवल का पार्ट है, यानी कि जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट है इसी के अप्रूवल का एक पार्ट होता है। लैंड एक्विजिशन यानी कि जहाँ पे रोड बनानी है वो सर, वो ज़मीन जो है वो एक्वायर होना चाहिए। इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है इंडिया में। आपको <laughs> आपको सोच के थोड़ा सा अजीब लगेगा, सुन के बहुत अजीब लगेगा, लेकिन समटाइम्स जो है लैंड एक्विजिशन प्रोसेस हमारे कंट्री में जो है ना वो वन डिकेड तक भी चले जाते हैं। तो ये इस तरीके का भी काम होता है, तो आप लोग समझ सकते हो कि कैसे हमारे यहाँ जो है एक छोटा सा रोड कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो हो पाएगा। तो ये तीन यहाँ पे रिकमेंडेशन दिया गया था। फर्स्ट क्या है कि यहाँ पे इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट करना है, प्राइवेट प्लेयर्स भी होंगे और पब्लिक प्लेयर्स भी होंगे यहाँ पे। सेकंड है कि मॉडर्न कंस्ट्रक्शन प्लांट होना चाहिए, यहाँ पे आपके इक्विपमेंट और एडवांस जो टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करना है। थर्ड है कि लैंड एक्विजिशन और सारे स्टैट्यूटरी क्लियरेंस होनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पे रिकमेंडेशन दी गई थी जिसको बेटर तरीके से इंप्लीमेंट किया गया है। अब यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है बी आर ओ, इसके बारे में फैक्ट्स एंड फिगर पता होना चाहिए, which is very important for your prelims. तो बी आर ओ जो है अपनी ऑपरेशन कब से स्टार्ट किया है? 1960 से, as a leading road construction agency है। और काम किसके अंदर करते हैं? तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनके हेड होते हैं जो कि आपके मिनिस्ट्री होते हैं, तो you should know the ministry. और बाद में इनका जो प्राइमरी रोल है कि ये रोड कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं बॉर्डर एरिया में, साथ ही साथ रोड कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस वर्क को भी एग्जीक्यूट करते हैं नॉर्थ और वेस्टर्न फ्रंटर्स के साथ। बी आर ओ की बात करें तो इनके द्वारा रोड भी बनाया गया है फ्रेंडली फॉरेन कंट्री में, जैसे हमारा नेबर कंट्री है भूटान, म्यांमार और अफगानिस्तान, इन जगहों पे भी हमारे बी आर ओ के द्वारा जो है रोड कंस्ट्रक्ट किया गया है। अब देखते हैं कि इस तरीके का ब्रॉड बॉर्डर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी के लिए बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर कहने का मतलब है कि जैसे हमारे यहाँ नेबर कंट्री के साथ बॉर्डर है, India Pakistan, India Nepal, India China, India Myanmar, India Bangladesh, India Bhutan, India Sri Lanka, Sri Lanka तो नहीं कहेंगे, चलिए ये सारे जितने भी कंट्रीज़ है, तो इसके लिए नेशनल सिक्योरिटी के लिए इंडिया का जो बॉर्डर है वो काफ़ी वल्नरेबल है। पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी देखने को मिलता है, समटाइम्स जो है कल्चरल रेडिकलिज्म देखने को मिलता है, बहुत सारे टेररिज्म भी देखने को मिलती है। इंडिया पाकिस्तान की ही बात कर लो तो टेररिस्ट जो है वो हमारे इंडिया में के बॉर्डर के अंदर जो है आ जाते हैं। तो इस तरीके का नेशनल सिक्योरिटी के लिए जो है एक अच्छा खासा जो है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। सेकंड है कि यहाँ पे नेबरिंग कंट्रीज़ की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे भी मैच हमारी होनी चाहिए, क्योंकि चाइना की अगर आप बॉर्डर देखोगे तो उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अलग ही लेवल की है, तो यहाँ पे भी बताया जा रहा है वही चीज़। साथ ही यहाँ पे रोड है, रेलवे लाइंस है, कम्युनिकेशंस नेटवर्क है जो कि फाइबर ऑप्टिक्स है साथ ही साथ इस बॉर्डर में। तो क्या है ना कि हमें अपने नेबर कंट्रीज़ के साथ भी यहाँ पे कॉम्पिटिशन और मैचिंग करना है। डेवलपमेंट की ज़रूरत है, वेलबींग होना चाहिए लोगों की जो कि बॉर्डर एरिया में रहते हैं। जो बॉर्डर एरिया में रहते हैं ना उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि ना तो वो उस कंट्री के उस पार होते हैं ना तो इस कंट्री के इस पार होते हैं। उनकी जो दिनचर्या होती है काफ़ी प्रॉब्लम से होती है और सबसे ज़्यादा जो जो प्रॉब्लम देखने को मिलता है वो उन्हीं के साथ होता है, क्योंकि बॉर्डर एरिया में आपको पता है काफ़ी तरीके की टेंशन होती है, तो उनसे उन लोगों के डेली लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा अफेक्ट होता है। तो उनको सेफ और सिक्योर प्रोवाइड करने के लिए जो है इस तरीके की इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। नेक्स्ट है कि टैक्टिकल एंड स्ट्रैटेजिक मोबिलिटी, ये भी आपका ज़रूरत है, क्योंकि अभी हमारे यहाँ क्या है ना कि लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो ये चीज़ें नहीं हो पाती है। ऑल वेदर यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर हमें बनाने की ज़रूरत है और साथ ही साथ यहाँ पे हेवी आर्टिलरी और जो लॉन्ग रेंज वेक्टर है उसका एम्प्लॉयमेंट भी हो पाएगा। फिर है यहाँ पे कि लेजिटिमेट ट्रेड एंड ट्रैवल को फैसिलिटेट कर सके और यहाँ पे अच्छा खासा कंट्रोल हो, किस किस चीज़ का कंट्रोल करना है, तो आपको देखने को मिलेगा कि क्रॉस बॉर्डर जो है ट्रैफिकिंग होती है, क्राइम होता है, टेररिज्म होता है, इलीगल जो है लोग माइग्रेट भी कर जाते हैं।
साथ ही साथ स्मगलिंग वगैरह बहुत होता है, तो अगर अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर रहेगा ना तो ये सारी चीज़ भी रुक पाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि लिमिटेशन, यानी कि इस तरीके का जो बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर हमें डेवलप करना है इसमें किस तरीके की लिमिटेशन है। लिमिटेशन है कि हम लोग के यहाँ जो है ना कोई भी चीज़ अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है। Schemes are in numerous number, आपको न्यूमरस दिखने को मिलेगा, बहुत सारे हैं स्कीम्स हमारे यहाँ, बट प्रॉब्लम इज़ दिस कि हम उसे अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट नहीं कर पाते। 2017 में कैग, जो कि हमारे यहाँ कैग होते हैं, वो आप देखोगे कि 73 रो, रोड जो अलॉट किया गया था बॉर्डर एरिया में, सिर्फ 22 रोड्स है जो कि कंप्लीट किया गया है 2016 तक। तो सिमिलर जो केस है वो आपको 14 स्ट्रैटेजिक रेलवे लाइंस के साथ साथ भी देखने को मिलेगा। रोड भी आप लोग का पूरी तरीके से कंस्ट्रक्ट नहीं हो पा रहा है, एज वेल एज जो रेलवे लाइन्स है वो भी कंस्ट्रक्ट नहीं हो पा रही है। मॉनिटरिंग का कमी देखने को मिलता है, यानी कि जब रोड की कंस्ट्रक्शंस होती है उसका जो टाइम पीरियड होता है कि इतने टारगेट तक अचीव करना है, तो उसको टाइम टू टाइम मॉनिटर भी लोग नहीं करते, देखते भी नहीं है कि रोड कंस्ट्रक्शन में कितना प्रोग्रेस है, तो ये सारी चीज़ें देखने को बनता है। साथ ही साथ मल्टीपल अथॉरिटीज़ होना चाहिए जो कि इस बॉर्डर को मैनेज कर सके। तो इंडिया में आर्मी है, इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज है, असम राइफल्स है बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए। तो ये सारी चीज़ अगर हम लोग यहाँ पे इतना ज़्यादा सिक्योरिटी फोर्सेज रखें तो क्या होता है ना कि हमारे यहाँ मल्टीपल अथॉरिटीज़ है, हर जगह जो है आपको देखने को मिलेगा। इंडिया चाइना में जो है इंडो टिबेटन है, साथ ही साथ आपका जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है इंडिया पाकिस्तान और इंडिया नेपाल, इंडिया बांग्लादेश, तो हर जगह बहुत ज़्यादा अलग अलग तरीके के अथॉरिटीज़ है। तो इसमें भी समटाइम्स जो है ना कन्फ्यूज़न और बहुत तरीके की बात निकल कर आती है। साथ ही lack of unity of command है। मैनेजमेंट अगर आप देखोगे तो इनएफिशिएंट है, क्योंकि कुछ प्लेसेस में ministry of home affairs responsible है और कुछ प्लेसेस में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रिस्पॉन्सिबल है। तो ये आपको देखने को मिलेगा कि मल्टीपल मिनिस्ट्री भी इन्वॉल्व है, तो ये समटाइम्स एक आपका कन्फ्यूज़न कहीं ना कहीं क्रिएट करता है। स्टाफ डिफिशियंसी है और मॉडर्न इक्विपमेंट की कमी है, तो हमारे यहाँ एक प्रॉपर स्टाफ की भी कमी देखने को मिलती है और कुछ मॉडर्न इक्विपमेंट बोले या फिर एडवांस इक्विपमेंट बोले तो इसकी भी कमी हमारे यहाँ देखने को मिलती है। एडिक्वेट एलोकेशन ही नहीं है फंड की, फंड की जो क्रंचेज है वो मेजर ड्रॉबैक है, मेजर मैं हर्डल बोलूँ किसी भी प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए। So these are the problems, challenges, issues जो कि आप आज तक हम लोग इस तरीके के बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा बूस्टअप नहीं कर पाए, लेकिन ये सारी प्रॉब्लम है जिसके कारण अब लगता है कि हमें जो है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्टअप करना चाहिए। ओके, तो देखते हैं कि सेकितकर कमेटी के द्वारा यहाँ पे क्या आपका रिकमेंडेशन दिया गया था। ये बनाया गया था ये रिकमेंड देने के लिए कि कैसे हम लोग जो है ना यहाँ पे डिफेंस एक्सपेंडिचर को रीबैलेंस कर सके जो आर्म्ड फोर्सेस की है, और साथ ही साथ कैपेबिलिटी को भी कॉम्बैट कर सके। इनके द्वारा जो रिपोर्ट सबमिट किया गया था वो 2016 में किया गया था और कुछ रिकमेंडेशन दिया गया है, जैसे कि डिफेंस बजट को जो है ना वो यहाँ पे 2.5 से 3% तक जीडीपी का होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे जो रिपेयर इंक्लॉन्स है आर्मी में उसको भी रीस्ट्रक्चर करना है, जैसे कि उनको बेस वर्कशॉप होना चाहिए, बेस वर्कशॉप, एडवांस वर्कशॉप होना चाहिए, स्टेशन वर्कशॉप होना चाहिए आर्मी के फील्ड में। साथ ही मिलिट्री फार्म्स को भी क्लोजर करना है और आर्मी पोस्टल इस्टेब्लिशमेंट करनी चाहिए पीस लोकेशन के लिए। रिस्ट्रक्चर करना है सिविलियन वर्कफोर्स को और इस तरीके से कि मिनिस्ट्री जो इंजीनियरिंग सर्विस है उसका काम हो सके और ये भी आपका जो है पार्टली हो सके जिसमें कि डिपार्टमेंटली एम्प्लॉयड स्टाफ्ड हो। तो रिसेंटली आप देखोगे कि यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर है जिनके द्वारा कुछ प्रपोजल अप्रूव किया गया है कि कैसे यहाँ पे 9304 पोस्ट को एम ई एस में मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में कैसे अबॉलिश करे। ओके, तो सेकेंड कमेटी की ये कुछ रिकमेंडेशन थी कि डिफेंस बजट कितना होना चाहिए, तो जीडीपी का 2.5 से लेकर 3% तक होना चाहिए। सबसे बड़ी बात है क्योंकि हम लोग मेन मेन चीज़ में ही बहुत कम खर्च करते हैं, बहुत ही कम बजट एलोकेट करते हैं, तो it should not be there. क्योंकि आप देखोगे कि लेस देन 2% भी 2009 में, 19 में था, which is very poor. Okay, तो ये नहीं होना चाहिए। साथ ही स्टेप्स क्या क्या लिया गया है, तो सबसे पहला है कि बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम लाया गया है। मेन ऑब्जेक्टिव इसका यही है कि स्पेशल डेवलपमेंट की जो, जो ज़रूरत है लोगों की, जो भी यहाँ पे बॉर्डर में रहते हैं उनकी वेलबींग के लिए जो भी चीज़ की ज़रूरत है उसको यहाँ पे देखा जाएगा। सेकंड है कि बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर और मैनेजमेंट है, जिसमें कि 60 प्रोजेक्ट है आपके, जैसे रोड को कंस्ट्रक्ट करना है, school, primary health centre, helipads है, या फिर बॉर्डर टूरिज्म को प्रमोट करना है, तो ये सारी चीज़ भी है। साथ ही इंडो चाइना बॉर्डर रोड को कंप्लीट भी करना है। 61 रोड प्लान किया गया था फर्स्ट फेज में, जिसमें से कि 36 अभी तक कंस्ट्रक्ट किया गया है। साथ ही फॉरेस्ट क्लियरेंस को भी यहाँ पे बढ़ाना है। तो इसमें क्या है कि गवर्नमेंट जो है general approval under forest act 1980 के साथ यहाँ पे अकॉर्ड किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, जिससे कि ये क्लियरेंस भी जल्दी हो सके। साथ ही national highway and infrastructure development corporation limited को बनाना है। साथ ही साथ यहाँ पे जो पावर है टेक्नोलॉजी का, उसको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है, जिससे कि एडवांस तरीके का इक्विपमेंट हो, वेपन हो, ये सारी चीज़ें हम लोग इस्तेमाल कर सके और सर्विलांस और कम्युनिकेशन भी यहाँ पे मेंटेन रहे। वे फॉरवर्ड में बताया जा रहा है कि पीपीपी मोड यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए, जैसे कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इस बार आपका क्वेश्चन भी था, जो कि संडे को अगर आप लोग अटेम्प्ट किए होंगे मेंस टेस्ट सीरीज़ का, तो इस बार का आपका क्वेश्चन भी था पीपीपी मोड से आप क्या समझते हो। तो यही चीज़ है कि इसमें भी आप लोग देख रहे हो कि क्या है कि पब्लिक प्लेयर्स भी इंक्लूड है, प्राइवेट प्लेयर्स भी इंक्लूड है। तो this example को भी आप इंक्लूड कर सकते हो कि रोड कंस्ट्रक्शंस में पब्लिक प्लेयर्स का क्या पार्टिसिपेशन है, प्राइवेट प्लेयर्स का क्या पार्टिसिपेशन है। ओके, सो इससे क्या होगा ना कि गवर्नमेंट की जो रिसोर्सेज है वो बचती है, बेस्ट प्रैक्टिसेस यहाँ पे निकल कर आता है, इनोवेशन होता है, अच्छा खासा नॉलेज यहाँ पे दिया जाता है कंट्री के सिक्योरिटी और सॉवरेनिटी को बिना ट्रेड किए हुए। बेटर कोऑर्डिनेशन हो पाता है सर्विसेज के साथ, जो कि कुछ सर्विसेज के बीच में भी देखने को मिलता है, जिसमें कि आर्म्ड फोर्सेज है, मिनिस्ट्रीज़ है, कुछ और स्टेक होल्डर्स है, जो कि एक अच्छा खासा जो है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विस प्रोवाइड कर सके। हमारे कंट्री की कोलैबोरेशन है, इससे क्या होगा कि पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा सारे कंट्री स्टेक होल्डर्स का, जिसमें कि कुछ फोर्सेज है, जैसे डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर है, कम्युनिटी पॉलिसी है, सिटीजन्स है जो कि बॉर्डर एरिया में रहते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन होगा बी आर ओ का, जिसमें कि कुछ ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स की चेंजेस देखने को मिलेगी, कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिसेस है, कैपेसिटी बिल्डिंग होगी डिफेंस फोर्सेस का, जिसके थ्रू वो अपने सेफ्टी को मेंटेन करेंगे, लिएबिलिटी को मिनिमाइज करेंगे और इंश्योर करेंगे कि फोर्स अंडरस्टैंड हो और साथ ही साथ अपने मिशन जो भी नेशनल सिक्योरिटी के लिए है वो सारी चीज़ें फुलफिल हो पाए। So guys this is all about कि यहाँ पे बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है।
और I think कि आपको ये आर्टिकल अच्छी लगी होगी, सारी चीज़ें समझ में आई है। पहले हम लोग रिकमेंडेशन क्या-क्या है वो देख लिए और क्या-क्या यहाँ पे आपका इंप्लीमेंट किया गया है वो भी ध्यान रखिएगा। बी आर ओ के बारे में हम लोग फैक्ट्स एंड डेटाज देख लिए। बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों ज़रूरत है ये पॉइंट याद रखिएगा। क्या लिमिटेशन है, कहने का मतलब है कि इश्यूज़ क्या-क्या है, ये सारी चीज़ें भी हम लोग देख लिए, ठीक है। Coming to the next article that is Indian Army proposes tour of duty. तो इसके बारे में देखने वाले हैं। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इंडियन आर्मी के द्वारा ये प्रपोज किया गया है कि कॉमन सिटीजन्स को अलाउ करे कि वो अब यहाँ पे ऑफिसर्स के रैंक को ज्वाइन करेंगे, सोल्जर्स के रैंक को ज्वाइन करेंगे, वो भी थ्री ईयर शॉर्ट नोटिस में, जिसको यहाँ पे टूर ऑफ ड्यूटी कहा जा रहा है, ठीक है। तो कॉमन सिटीजन्स अब यहाँ पे जो है ऑफिसर्स के रैंक को ज्वाइन करेंगे, तो ये आपकी बातें निकल कर आई है। अब प्रपोजल के बारे में पहले डिटेल देखते हैं कि टूर ऑफ ड्यूटी ये है क्या। टूर ऑफ ड्यूटी जो है एक शॉर्ट है, वॉलेंट्री इंटर्नशिप प्रोग्राम है तीन साल का, वो भी यूथ्स के लिए। ये आपका यूथ्स के लिए है जो कि आ, कभी भी जो आप देखोगे डिफेंस सर्विसेज को अपना परमानेंट वोकेशन नहीं बनाना चाहते, बट फिर भी वो एक्सपीरियंस करना चाहते, यानी कि जैसे आप लोग की भी मंशा होगी कि शायद डिफेंस में जाए, बहुत लोगों की ये चाहत होती है, ख्वाहिश होता है, बट वो परमानेंट नहीं आना चाहते। तो जो भी यहाँ पे टूर करना चाहते हैं, शॉर्ट पीरियड के लिए अपना एक्सपीरियंस गेन करना चाहते हैं, तो वो सारे यूथ्स इसमें आ सकते हैं। प्रपोजल में सजेस्ट किया गया है कि कुछ मेजर्स लेना, जैसे कि स्कीम्स में इंसेंटिवाइज करना, टैक्स फ्री इनकम रखना तीन साल के लिए, साथ ही टोकन लमसम देना at the end of three years, यानी कि जो भी इनकम आपको तीन साल के लिए प्रोवाइड किया जाएगा उसमें किसी भी तरीके का आपको टैक्स प्रोवाइड नहीं करना। तो ये सारी इंसेंटिव्स दी जा रही है। और साथ ही साथ यहाँ पे कोई भी सेवरेज पैकेज नहीं होगा, यानी कि रिटायरमेंट बेनिफिट नहीं है। ऐसा नहीं है कि तीन आ, कभी भी आप किसी और जॉब से रिटायर कर जाओ तो आप लोग को यहाँ पे पेंशन वगैरह मिलेगा, no. Pension, gratuity, leave leave आपका जो इनकैशमेंट होता है, ये सारी चीज़ें नहीं दी जाएगी। ओके फाइन। तो यहाँ पे देखते हैं कि सिमिलर स्कीम और कहाँ कहाँ चल रहा है। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद अगर हम लोग देखें तो कलर सर्विस था सात से ईयर टेन ईयर्स तक, और रिजर्व सर्विस था जो कि आठ से पंद्रह ईयर्स तक। ये आपका इंट्रोड्यूस किया गया था ब्रिटिश इंडियन आर्मी के द्वारा। साथ ही साथ यहाँ पे इस मॉडल का इसराइल में भी आपका चला था, जैसे कि लेस अवेलेबिलिटी है, अगर यूथ्स की लेस अवेलेबिलिटी है मिलिट्री और सर्विस में, तो इस तरीके का मॉडल जो है, यानी कि कुछ सालों के लिए जो यूथ्स है उनको इंगेज कर सकते हैं डिफेंस सर्विसेज में। सिंगापुर में अगर देखें तो ये मैंडेटरी नेशनल सर्विस है दो साल के लिए कि हर एक मेल सिंगापुरियन को जो है ना इस डिफेंस सर्विस में तो आना ही है। तो ये बहुत अच्छी बात है, इस तरीके का आपका रखा गया है। बेनिफिट क्या है, ये टूर ऑफ ड्यूटी जो प्रपोजल लाया गया है, इससे क्या बेनिफिट होगा? इससे ये होगा ना कि हम लोग अपने यूथ एनर्जी को चैनलाइज कर पाएंगे, यूटिलाइज कर पाएंगे, पॉजिटिव यूटिलाइजेशन होगा उनके पोटेंशियल का। साथ ही प्रपोजल है जिससे कि आप देखोगे कि यहाँ पर नेशनलिज्म और जो पैट्रियोटिज्म है ये हमारे कंट्रीज़ में फिर से निकल कर आएगा। नेशनलिज्म कहने का मतलब है कि हम लोग जो है पूरे देशभक्त है, और मतलब कि एक होता है ना कि हिंदुस्तान ही हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी, ये वाली फीलिंग्स जो है तो ये चीज़ है। Cost of three years service जो है ना पर ऑफिसर्स के लिए ये एक फ्रैक्शन ऑफ कॉस्ट है जो कि शॉर्ट सर्विस, अ, आपका जो है एसएससी ऑफिसर्स जैसा यहाँ पे आपका माना जाएगा। साथ ही यहाँ पे ये भी सजेस्ट किया जा रहा है कि एक तरीका है जिससे कि अनएम्प्लॉयमेंट को भी एड्रेस करे। सबसे मोर इंपॉर्टेंट चीज़ है अनएम्प्लॉयमेंट की बातें आप लिखते हो तो इसको टूर ऑफ ड्यूटी को भी आप लोग इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि आज के डेट में बहुत सारे यूथ्स खाली बैठे हुए हैं, उनको कोई भी तरीके का जॉब नहीं मिल पा रहा है। तो ये बहुत बेटर है कि तीन साल के लिए आप अपने आप को अपॉइंट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे इंडिविजुअल की अर्निंग भी हो पाएगी क्योंकि टैक्स फ्री यहाँ पे अर्निंग हो रहा है, और साथ ही साथ एक अच्छा खासा आपको ट्रेनिंग भी दी जाएगी, डिसिप्लिन कॉन्फिडेंट आ पाएगा, एक कमिटमेंट हो पाएगा मेन और वीमेन को जो कि यहाँ पे कंप्लीट करेंगे टूर ऑफ ड्यूटी को। तो काफ़ी तरीके से आप ग्रोन अप ही हो पाओगे। एक हमारे यूथ जो है इंडिया के वो अच्छे तरीके से बढ़ ही पाएंगे। लेकिन कंसर्न क्या है इस तरीके का प्रपोजल का? कंसर्न ये है कि यहाँ पे कहीं स्किल ना कॉम्बैट हो जाए, एक्सपीरियंस प्रिपेयर्डनेस जो कि यहाँ पे वॉर के लिए रिक्रूट करना होता है, तो कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग बस कोई भी यूथ को इसमें, अ, लेकर आ जाए जिनका मन है वो यहाँ पे आ जाए, लेकिन अगर कोई भी तरीके की थ्रेट होती है, प्रॉब्लम होती है तो वो उसको टैकल ना कर पाए, जिससे और एक तरीके का जो है रिस्क हमारे कंट्रीज़ में निकल कर आए। एसएससी की बात करें, शॉर्ट सर्विस जो कमीशन है ये ऑलरेडी यहाँ पे आप देखोगे कि शॉर्ट सर्विस के लिए रिक्रूटमेंट होता है। नेशनल कैडेट कॉर्प है एनसीसी, जिसमें कि मिलिट्री एक्सपीरियंस दी जाती है, तो इसको भी देखा जाता है कि ये डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स हो सकता है, यानी कि यहाँ पे जो एफर्ट्स लगाया जा रहा है वो आपका डुप्लीकेट हो सकता है। बिगनिंग में अगर हम लोग देखें तो एक जो टूर ऑफ ड्यूटी ऑफिसर होंगे वो यहाँ पे इन डेट ऑफ इन अपने सर्विस को जान पाएंगे। उनको लगेगा कि इतने ही शॉर्ट पीरियड के लिए काम करना है तो क्या मे भी हो सकता है कि वो अपनी बेस्ट क्वालिटी नहीं दे पाए, प्रोडक्टिविटी उनका नहीं आ, आ पाए, प्रोडक्टिविटी हैम्पर भी हो सकता है। समटाइम्स ऐसे भी देखने को मिलेगा कि, अ, आर्मी जो है वो यहाँ पे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में कन्वर्ट हो गया, या फिर ऐसा भी है कि जो एक्सपीरियंस किया जाएगा, डिसिप्लिन होगा, वेल ऑर्गेनाइज्ड होंगे, यहाँ पे लीडरशिप क्वालिटी प्रोसेस किया जाएगा, बट फ्यू ऑफ देम जो है उनके पास कुछ स्किल्स होगा कि वो ओपन मार्केट में के द्वारा भी एक्वायर्ड कर सकते हैं। तो ये भी चीज़ है। और एम्प्लॉयमेंट जो है आफ्टर थ्री इयर्स, तो ये तो not certain है कि एम्प्लॉयमेंट देना है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट कैसा दे रहे हैं तो लिमिटेड टाइम के लिए, और तीन साल के बाद कुछ, अ, वो लोग क्या करेंगे जो कि इसमें आपके पूरी तरीके से इंडल्ज हो चुके हैं, तो फिर तो वो अनएम्प्लॉयमेंट की ही, अ, चीज़ों में वो काउंट होंगे ना। तो ये these are the some concerns जो कि इसमें देखा जा रहा है। वे फॉरवर्ड क्या है कि अट्रैक्टिव शॉर्ट टर्म स्कीम्स हैं जो कि एक बैलेंस स्ट्राइक करेगा स्टैंडर्ड ऑफ ट्रेनिंग और ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट के लिए जो आर्म्ड फोर्सेस के लिए चाहिए और जो लोगों को यहाँ पे चाहिए। तो मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव मेथड है कि कैसे हम लोग मिलि-, मिलिट्री बजट को यहाँ पे मैनेज कर पाए। साथ ही ये बिना किसी इथॉस को, मोरल्स को या फिर वैल्यू सिस्टम जो आर्म्ड फोर्सेस है उसको डाइल्यूट करके ये चीज़ किया जाना चाहिए। तो ये, ये सारी यहाँ पे बातें बताई जा रही है। ओके, तो एक डिफरेंट सी पॉइंट है, आप इसको कहीं भी आंसर राइटिंग में कोई भी पॉइंट आता है तो उसके साथ आप लोग इसको मर्ज कर सकते हो। Okay, coming to the third article which is very important and interesting, integrated battle group. तो रिसेंटली इंडियन आर्मी के द्वारा पोस्टपोन कर दिया गया है ऑफिशियल लॉन्च, जो कि वो new integrating, uh, integrated battle group वो ला रहे थे क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक है, तो अब ये पोस्टपोन कर दिया गया है। बट हमें तो यहाँ पे पढ़ना होगा कि इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप है क्या। तो ये एक आप देखोगे कि brigade size, agile, self sufficient combat formation है जो कि swiftly launch strikes against adversary in case of hostilities, यानी कि ये आप लोग देख सकते हो कि ये मोबिलाइज करते हैं विद इन ट्वेल्व से फोर्टी एट आवर्स जो भी लोकेशन में इनको जाना है। यानी कि आप लोग देखते हो कि सेल्फ सफिशिएंट कॉम्बैट फॉर्मेशन होते हैं, जहाँ पे भी किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आ जाता है, ये क्या करते हैं कि 12 से 48 आवर्स, यानी कि आप लोग देखो कि एक दिन से दो दिन के बीच में जो है ना वो डिज़ायर्ड लोकेशन में पहुंच जाते हैं जहाँ भी इनका ज़रूरत होता है। साथ ही साथ ये एक इंटीग्रेटेड यूनिट है, इसमें बहुत सारे जितने भी आपको देखने को मिलेगा कि इसमें काफ़ी तरीके के बैटल ग्रुप होते हैं और इसमें सारी चीज़ें इनको मिलता है, जैसे कि आर्टिलरी है, इनकम्पासिंग है, आर्म्ड है, साथ ही साथ इंजीनियर्स और सिंगल यूनिट है, इसके जो है इसको भी कॉम्बैट करते हैं। करेंटली आप देखोगे हॉस्टिलिटीज़ के टाइम में एक ब्रिगेड जो है वो यहाँ पे वेट करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ यूनिट्स का, जो कि एक इससे क्या होता है ना कि जो मोबिलाइज का टाइम है वो इंक्रीज़ हो जाता है। कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि कहीं पे आपका जो है बहुत ज़्यादा दंगा हो गया, कर्फ्यू अगर लगाना है या फिर उस दंगे को बचाना है, तो क्या करना होता है कि कुछ आर्मीज़ के लोगों को बुलाया जाता है, कुछ इंडो टिबेटन जो आर्मी फोर्स होते हैं उनको बुलाया जाता है, या फिर आप देखो कि बीएसएफ वगैरह भी होते हैं, तो उन सबको बुलाना होता है। बट ये इंडियन आर्मी का पहली बार है कि वो अपनी खुद की इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप बना रहे हैं। तो ये जो इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप है ना, ये आपका बोथ यानी कि ऑफेंसिव रोल में ये परफॉर्म किया जाएगा, क्रॉस बॉर्डर ऑपरेशन में डिफेंसिव रोल भी होगा, जो कि एनिमी अटैक अगर होगा तो, यानी कि दोनों तरीके का रोल होगा, ऑफेंसिव भी डिफेंसिव भी, यानी कि बचाव में भी या फिर किसी भी तरीके का अगर अटैक करना है तो वो भी किया जाएगा। ठीक है, मेनली आप लोग ये समझिए ना कि इंटीग्रेटेड बैटल सिस्टम जो है ना, हमारी जो बॉर्डर है, जैसे कि इंडिया पाकिस्तान, इंडिया चाइना में किस तरीके का टेंशन रहता है, इंडिया पाकिस्तान से आप लोग देखते ही, और इंडिया चाइना का जो अभी यहाँ पे गैलवन वैली वाला जो प्रॉब्लम टेंशन अराइज हुआ है, तो इससे क्या होगा ना कि इस तरीके के बैटल ग्रुप को यहाँ पे डिप्लॉय किया जाएगा, जिससे कि फर्दर अगर किसी भी तरीके की अगर प्रॉब्लम होती है इस बॉर्डर में तो बेटर तरीके से इसको टैकल किया जाएगा। हर एक इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप में जो है टेलर मेड आपका बेस्ड होगा थ्रेट, टेरेन, टास्क और रिसोर्सेज भी यहाँ पे अलॉट किया जाएगा इसी थ्री बेसिस में, यानी कि थ्रेट, टेरेन और टास्क में। इनको यहाँ पे ज़रूरत है कि काफ़ी लाइट रहे और लॉजिस्टिक्स जो है ना ये भी आपका लो रहे, तो लाइट वेट रहेगा तो कैरी करने में आसानी रहेगी। साथ ही कंपोजिशन अगर हम लोग देखें तो इनके पास क्या क्या होगा, तो जिस जिस टेरेन में होंगे, जैसे कि देखिए कि इंडिया पाकिस्तान वाला जो बॉर्डर है वहाँ का जोग्राफिकल लोकेशन ही अलग है, इंडिया अगर चाइना की बात करें तो वहाँ पे अलग है, तो जिस जिस जगह का लोकेशन होगा उसी हिसाब से जो है उनको सामान दिया जाएगा, उनकी कंपोजिशन होगी। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर देखें तो इनको मेजर जनरल के द्वारा हेड किया जाएगा, इसमें आपके फाइव थाउजेंड तक के ट्रूप्स होंगे। इससे क्या होगा कि इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन होगा, जो कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन है इसकी इंप्लीमेंटेशन सही तरीके से हो पाएगी। ये है क्या कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन जो है इंडियन आर्मी फोर्स की ये डॉक्ट्रिन है, जिसमें कि स्विफ्ट डिप्लॉयमेंट होता है ट्रूप्स का, वो भी वेस्टर्न बॉर्डर में और विद इन डेज में होता है। वेस्टर्न बॉर्डर जो इंडिया पाकिस्तान वाला बॉर्डर में आप देखते हो ना, तो वहाँ पर आप हमेशा कुछ ना कुछ होता ही है, टेररिस्ट अटैक वगैरह, बमबारी वगैरह हमेशा होता है। तो क्या होता है कि कुछ विद इन डेज में वहाँ पर आपका जो है डिप्लॉयमेंट होता है, यहाँ पे इंडियन आर्मीज वाले लोगों को बुलाया जाता है और फुल ब्रॉन वॉर अराइजेंस जो अगर इस तरीके का सिचुएशन हो कि युद्ध वगैरह हो गया तो इन सारे लोगों को बुलाया जाता है। तो इसको कहते हैं कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन। बस इसी को एक एडवांस फॉर्म दे दिया गया है। यहाँ पे जो है डिफरेंट डिफरेंट आपके आर्मी जितने भी होते हैं उनको यहाँ पे रखा गया है। इनके पास जो है डिफरेंट डिफरेंट तरीके का तोप होगा, जैसे हिंदी में बोलूँ तो अगर वो सब गाड़ियाँ जो होती है जिसमें कि आपका बम वगैरह होता है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे होगी। ये डॉक्ट्रिन का एम यही है कि यहाँ पे इंडियन फोर्सेस को अलाउ करना है कि सस्टेन करे अटैक और साथ ही साथ एक न्यूक्लियर रिटेलिएशन भी प्रिवेंट करे अगर पाकिस्तान की तरफ से हो रहा है तो। यानी कि पाकिस्तान की तरफ से मेनली ये देख ली कि इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर को और ज़्यादा सिक्योर और ज़्यादा सेव करने के लिए इस तरीके का इंटीग्रेटेड बैटल बैटल ग्रुप जो है बनाया गया है। ओके तो गाइस हमारे यहाँ पे सिक्योरिटी ख़त्म हो गई है। अब यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग कल्चर और साथ ही साथ जो है आपका गवर्नमेंट स्कीम, तो तीन टॉपिक और है उसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही फिर भी कोई डाउट कोई सजेशंस है कमेंट के साथ आप लोग कमेंट कर सकते हो और साथ ही साथ आंसर भी ज़रूर लिखिएगा। एंड मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.